पाप और पुण्य बचपन से सुनते आ रहे हैं, हमारे माता पिता बंधु बांधव हमको कहते हैं ऐसे कोई काम मत करना जिनसे कि पाप पड़े, अच्छे काम करो। तो वो कौन से काम है? हर कोई काम को करने में या तो पैसा मिलेगा, लाभ होगा या हानि होगी, या मन को शांति मिलेगी या अशांत, और एक और चीज है, या पुण्य मिलता है या पाप। मतलब ऐसी एक चीज संचय होती है उस काम को करने से जो हमको कभी कष्ट के समय पर सपोर्ट करती है तो वो पुण्य, और जब किस्मत साथ नहीं देती है तो हमको कहते हैं पहले हमने जो कर्म करें उससे हमको पाप पड़ा। अब इससे कैसे बचे? भगवत गीता का पांचवां अध्याय का दसवां श्लोक में कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, ब्रह्मण्याधाय कर्माणि संगस्त्यक्त्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्रमिवाम्भसा। आप जो भी कोई काम करें वो ऐसे करें कि उसके अंदर लिप्त ना हो जाएं, उसमें अटैच ना हो जाएं, बस अपना कर्तव्य मान करके जब आप उस काम को करें, इस तरह की प्रोग्रामिंग डेवलप यदि आप कर लेंगे तो उससे आपको बेनिफिट तो मिलेगा, पर उससे आने वाले पाप का संचय आपको नहीं मिलेगा। काम कैसे करना चाहिए? पद्म पत्र मिवाम भसाम, जो कमल का पत्ता है वो इतना चिकना होता है कि उसके ऊपर पानी पड़े तो पानी वो उसको एब्जॉर्ब नहीं करता है, सोखता नहीं है। वैसे ही जब हम जो भी काम करते हैं भगवान के लिए करें, कर्तव्य बोध से करें, तो वो हमारे ऊपर उसके पाप हमारे अंदर एब्जॉर्ब नहीं होते हैं और हमको सिर्फ बेनिफिट प्राप्त होता है। जो भी काम करें लोगों के अच्छे के लिए।